बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कॉमन मिस्टेक्स क्या होती हैं और कोई न्यू यूज़र अगर एक्सेल में काम कर रहे हैं या बिगनर तो वो क्या क्या गलतियाँ करते हैं जो उनको समझ में नहीं आती है, उसका SOLUTION किस तरह से सही कर सकते हैं। ठीक, अक्सर स्टूडेंट इस तरह की प्रॉब्लम्स में कंफ्यूज हो जाते हैं और फिर वो अगर वीडियोस देखने जाके तो बहुत ज़्यादा या फिर किसी की हेल्प तो मिलेगी नहीं, तो फिर अगर ऑनलाइन जाके देखते हैं तो बहुत ज़्यादा ज़्यादा टाइम लगता है वीडियोस देखने में छोटे से हल के लिए। तो ये वीडियो सिर्फ इसीलिए अगर इस तरह का मसला हर किसी के साथ होता है और उसको किस तरह से SOLUTION होता है वो मैं आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। जो जो कंफ्यूजन होंगी सारी मिस्टेक्स की वो आज की इस वीडियो में सीखने को मिलेगी। ज़बरदस्त रिस्पॉन्स आना चाहिए आपकी वीडियो, लाइक और जो फर्स्ट देखें चैनल को सब्सक्राइब और एंड में शेयर भी कर दिएगा। तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को ओपन करेंगे। अगर बिगिनर या न्यू यूज़र की हम बात करें एक्सेल तो ऑन कर लेंगे, वो अक्सर प्रैक्टिस में फिर वो अगर सीरियल बनाते हैं तो वन से टू थ्री एंटर करने के बाद वो यूँ ड्रैग कर्सर से नीचे ड्रैग कर लेते हैं तो वन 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 रिपीट हो जाता है। तो इसमें मिस्टेक ये होती है, कंट्रोल और लेफ्ट क्लिक के साथ ड्रैग करना होता है आपको। पहले कीबोर्ड से कंट्रोल और माउस लेफ्ट क्लिक से फिर ड्रैग कर्सर से नीचे इसको ड्रैग करना है जब ये अपडेट होकर आता है। या फिर एक दूसरा तरीका, अगर आप वन प्रेस करके कंट्रोल यूज़ नहीं कर रहे हैं तो ड्रैग करके ये फिल सीरीज में सीरीज ऑप्शन क्लिक कर सकते हैं। या तीसरा तरीका, इसमें वन और टू लिखकर आप दोनों सेल सेलेक्ट करके नीचे ड्रैग करके फिल कर सकते हैं। ये तो हो गया पहला हल। अब दूसरी प्रॉब्लम क्या होती है, अक्सर टाइम इन करते हुए इस तरह से एडिट कर लेते हैं, ये टाइम सही है, लेकिन लिखते हुए अगर हम गलती से ए एम खुद कर लें यहाँ पर और यहाँ पर पी एम खुद कर लें तो ये टाइम गलत हो गया। शायद इसका जो अभी देख रहे हैं आप लोगों को भी आइडिया नहीं हो, अक्सर इस तरह से लिख तो देते हैं हम। तो एक दो तरह से मैं टाइम लिख रहा हूँ और इसमें से कौन सा ठीक होगा ये अब आप लोग बताएंगे। ठीक है जी। अब ए एम पी एम कर लिया, इन दोनों में ये भी टाइम फॉर्मेट है, ये भी टाइम फॉर्मेट है, लेकिन कोई भी अगर time format, date format, percentage format हमारे पास होता है यहाँ पर अगर सेल में, तो इसका कस्टम या फिर उसका फॉर्मेट टाइम लिखा हुआ आता है। देखिए यहाँ पर इस जगह क्लिक करने से ये कस्टम यानी ये टाइम सही दिखा रहा है, ये फॉर्मेट टाइम का ही है। और अगर इस पर क्लिक करें तो जर्नल यानी नॉर्मल जो भी सेल होते हैं वो सारे जर्नल सेल होते हैं। ठीक है जी, ये देखें यहाँ पे, तो अब ये भी कस्टम है, ये भी सही है, लेकिन ये हमारे पास जर्नल है, तो इसमें क्या मिस्टेक है और इसमें क्या मिस्टेक नहीं है। तो अक्सर स्टूडेंट प्रैक्टिस करते वक्त टाइम शीट वगैरह को अगर अपडेट कर रहे होते हैं तो उसमें स्पेस नहीं देते हैं, तो यहाँ पर आपके इन दोनों के दरमियान स्पेस लाजमी होनी चाहिए, तो ये वरना जनरल फॉर्मेट में जाएगा, और अगर स्पेस दे देंगे तो वो फिर इस तरह से आपके कस्टम फॉर्मेट में आ जाएगी। कंट्रोल जेड कर रहा हूँ मैं। अब इसको समझेंगे एक और तरीके से भी कि भाई जनरल फॉर्मेट में है तो क्या कैसे है और कस्टम में है तो कैसे है। जो भी फॉर्मेट हम यहाँ पर जनरल होगा, उसमें आप फार्मूला यूज़ नहीं कर सकते, यानी अगर डेट कैटेगरी है, टाइम कैटेगरी है, परसेंट कैटेगरी है, तो उसमें हमारे पास फार्मूले के अंदर प्रॉब्लम होगी। जैसे इसमें से मैंने माइनस करा टाइम आउट, ये टाइम इन है, तो इंटर करेंगे, यहाँ देखेंगे जर्नल दे रहा है, तो इसमें कोई कैलकुलेशन एक्सेप्ट नहीं कर रहा। ये इक्वल इसके अंदर अगर हम कैलकुलेशन करते हैं तो ये अप्लाई करेगा इसको और टोटल आवर्स दे देगा आपको। तो ये तरीका होता है समझने का। इसी तरह इसमें भी हम यूज़ करेंगे तो ये भी अगर हम यहाँ पर जनरल क्लिक कस्टम क्लिक कर लें। अब इसमें एक चीज़ और समझानी थी, जैसे हमने यहाँ पर तो नाइन ए एम और फाइव पी एम कर दिया है, तो ये हमारे पास सही कैलकुलेशन आ गई, लेकिन इसमें क्यों नहीं आ रही? अगर इस तरह टाइम इन आउट कर लेते हैं तो हमें ये लग रहा है ए एम पी एम, लेकिन अक्सर ए एम ए एम ही रहता है और पी एम को भी ए एम हो जाता है। तो इस तरह की प्रॉब्लम भी इंटर करते हुए आ जाती है। तो इन चीज़ों का आपने ध्यान रखना होता है कि कौन सा ए एम पी एम में लिखना है हमें, कौन सा नहीं लिखना। देखिए ये भी ए एम हो रहा है और ये भी एम हो रहा है, तो ये फार्मूला इसलिए इसके अंदर वर्क नहीं कर रहा। अगर इस तरह की कंडीशन आ जाती है तो फिर उसके बाद हमारे पास ये ऑप्शन होता है, इसको माइनस करेंगे इसके साथ और डिवाइज़र में कर देंगे वन, तो फिर ये इसका डिफरेंस जो होगा वो हमें दे देगा। इस तरह से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। एक और चीज़ इसका हल मैं बता दूं, अगर इस तरह से आपने काफ़ी टाइम इन आउट कर लिया है, ठीक है, टाइम को अंडरस्टैंड समझ में आ गया होगा आपको किस तरह लिखना होगा। अब अगर इस तरह से आपके पास वैल्यू लिखी हुई है बहुत ज़्यादा, जैसे आपने बहुत सारा टाइम इन आउट कर लिया, ठीक है जी, इस तरह से रोज़ाना का एम्प्लॉयज़ के टाइम इन आउट हो गए, लेकिन अब इसको सही किस तरह से करेंगे, तो कंट्रोल एफ फाइंड ऑप्शन मौजूद है, एक एक जाकर आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। Double zero colon A M find करा दें और किससे रिप्लेस कर दें, डबल ज़ीरो कॉलन स्पेस के साथ ए एम। लेकिन पहले यहाँ पर, अच्छा मैंने इसमें कॉलन बाद में लगा दिया, पहले कॉलन आएगा, कॉलन की ज़रूरत नहीं है कॉलन लगाने की, सिर्फ आप फाइंड करें डबल ज़ीरो ए एम और फिर इसको स्पेस के साथ रिप्लेस करा दें, ठीक है जी। अब देखें यहाँ पे ओके करा हमने, इस तरह से फिर हम चेंज कर सकते हैं। अब इस पर क्लिक करेंगे तो देखेंगे ये भी कस्टम में चेंज हो गया। तो लिस्ट के अंदर अगर आपने टाइपिंग कर ली, उसके बाद ये प्रॉब्लम आपको समझ में आई है, तो फिर आप इस तरह से कंट्रोल एफ फाइंड या फिर यहाँ से भी जाकर आप फाइंड ऑप्शन क्लिक करेंगे। अब यहाँ पी एम है तो ए एम की जगह पी एम और रिप्लेस किससे करना है, स्पेस के साथ पी एम, तो यहाँ पे पी टाइप कर दें। ये ऑप्शन मैंने ऑन करे हुए, मैंने ये इस तरह से फाइंड ऑप्शन मिलेगा आपको। रिप्लेस ऑल करेंगे, ओके करेंगे, तो ये प्रॉब्लम भी आपकी सॉल्व हो जाएगी। वीडियो अच्छी लग रही है, सीखने को मिल रहा है ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन, और आगे भी अभी सीखने को मिलेगा इन्फॉर्मेटिव, तो आपके लाइक होने चाहिए ज़्यादा, और कमेंट करके भी अपनी फीडबैक से ज़रूर आगाह करें और वीडियो को लाइक्स भी कर दीजिएगा, ठीक है जी। सीरीज़ का मसला हल कर दिया, टाइम का मसला हल कर दिया। अब अगर हम बॉर्डर अप्लाई करते हैं यहाँ से, तो बॉर्डर के बाद हम अक्सर हेडिंग इस तरह हम मर्ज करके ज़्यादा बड़ी दे देते हैं। ज़्यादा बड़ी हेडिंग देने के बाद हम इसके अंदर जैसे भी कोई काम की हेडिंग देते हैं, अकाउंट्स मेंटेन, अब इसके बाद जब हमारी शीट्स बन जाती है तो वो हेडिंग्स हमारी इतनी होती है, यानी शीट्स इतने कॉलम्स में आ रही है और हेडिंग बाहर हो गई है। तो इसको किस तरह से सही करेंगे, इसको सही करने के लिए जहाँ तक मर्ज करते हैं एक दफ़ा क्लिक अनमर्ज, फिर जहाँ तक दोबारा हेडिंग अप्लाई करनी है वो एरिया सेलेक्ट करेंगे और मर्ज, जो एक्स्ट्रा कॉलम है उसे आप राइट क्लिक करेंगे और डिलीट। ठीक है जी, सारी चीज़ें ये समझ में आ गया हेडिंग्स को किस तरह से एडजस्ट करना है आपको। उसके बाद जो भी चीज़ें आपने फॉर्मेटिंग्स वगैरह अगर यूज़ करी हुई है तो यहाँ से बॉर्डर्स दे दिए हमने, हाईलाइट्स वगैरह करा हुआ है। अब मैं अगर इसको डिलीट करना चाह रहा हूँ तो फर्स्ट अक्सर स्टूडेंट सेलेक्ट करके डिलीट कर लेते कर रहे होते हैं, तो इस तरह से ये डिलीट नहीं होता, सिर्फ आपका कंटेंट डिलीट होता है। और अगर आपको यहाँ से पूरा का पूरा कंप्लीट फॉर्मेट डिलीट करना है, merge, text, style, colour, borders, तो यहाँ पर इसके ऑप्शंस होते हैं क्लियर। क्लियर ऑल मीन्स जितना सेलेक्ट है ऑल हट जाएगा सारा क्लियर। और अगर सिर्फ उसके अंदर टेक्स्ट है वो डिलीट करना है तो क्लियर कंटेंट, जितने टेक्स्ट होंगे वो फॉर्मेट्स बाकी रहेगा और उसका टेक्स्ट डिलीट हो जाएगा। इसी तरह अगर आप इसके अंदर से सिर्फ टेक्स्ट के अलावा फॉर्मेट डिलीट करना चाह रहे हैं, टेक्स्ट वगैरह लिखा हुआ है आपने वो डिलीट नहीं करना चाह रहे, तो फिर यहाँ से क्लियर फॉर्मेट कर सकते हैं। तो ये चीज़ें क्लियर करने के लिए ऑप्शंस दिए हुए होंगे, ऑल क्लियर, क्लियर फॉर्मेट और क्लियर कंटेंट। ये चीज़ भी समझ में आ गई होगी। तो अभी हम यहाँ से इसको क्लियर कर लेते हैं। नेक्स्ट, बास कोई भी सेल के अंदर हम कोई फॉर्मेट में काम कर रहे हैं, उसको डिलीट तो कर दिया हमने, लेकिन उसके बाद कुछ लिख रहे हैं तो वो उसी तरह फॉर्मेट में डेट में या टाइम में या फिर परसेंट में लिखी हुई आ रही है वैल्यू। हालांकि हमने कुछ भी नहीं करा, हमने सिंपल अपना टेक्स्ट लिखना है, वैल्यू लिखनी है, लेकिन वो परसेंटेज में दे रहा है। तो अक्सर क्लियर करने के बाद जो नंबर फॉर्मेटिंग का ऑप्शन है वो सेल में अप्लाई रहता है, तो उसको आप नॉर्मल करने के लिए जर्नल क्लिक करेंगे जब आपकी वैल्यू नॉर्मल लिखी हुई आएगी। वरना अगर कोई टेक्स्ट लिख के आप सेल में डिलीट कर देंगे, दोबारा कुछ लिखेंगे तो वो फॉर्मेट में ही लिखा हुआ आएगा, टाइम, डेट या परसेंट। तो इसको क्लियर करने के लिए लाजमी जर्नल क्लिक होना चाहिए नॉर्मल राइटिंग के लिए। तो इस तरह की अगर आपके सामने प्रॉब्लम आ रही है तो आप समझ जाएंगे कि किसी सेल पे फॉर्मेट यूज़ हुआ हुआ है अप्लाई, उसको नॉर्मल करने के लिए यहाँ से जर्नल क्लिक करना है, तब आपकी वैल्यू नॉर्मल लिखी हुई आ जाएगी। नेक्स्ट कुछ चीज़ें डेटा के ऊपर समझने की कोशिश करेंगे। अब यहाँ पर अगर हमने कोई भी शीट बनाई, उस पर काम किया हुआ है, हमने हेडिंग्स बना दी अपने कॉलम्स, तो लाजमी हमें प्रिंट से पहले उसके ऊपर बॉर्डर यूज़ करना होता है। अक्सर अगर आप फर्स्ट ऐसी जाएंगे, कोई भी फाइल प्रिंट करने जा रहे हैं, तो यहाँ पर वो फाइल आपकी वर्ड की तरह से कॉपी होकर आएगी प्रिंट में, क्योंकि रॉ कॉलम्स इसमें डिफ़ॉल्ट शो नहीं होंगे। इसके लिए आपको लाजमी अपनी जो भी फाइल होगी काम करने के बाद कंप्लीट आपको ऑल सेलेक्ट करना है और ऑल सेलेक्ट के बाद यहाँ से जाकर ऑल बॉर्डर्स क्लिक करना है, तो ये आपके बॉर्डर्स जो है excel शीट की तरह आपके प्रिंट पे आएंगे। और दूसरी चीज़, जितना भी आपने काम किया हुआ होगा, जब आप प्रिंट पे जाएंगे तो आपको ये समझना ज़रूरी है हमारा एक पेज कहाँ तक आ रहा है कॉलम मैक्सिमम। तो अब जब प्रिंट से हम वापस आते हैं, नॉर्मल पेज में ये लाइन शो नहीं होती, लेकिन प्रिंट से वापस आके देखेंगे हम तो ये डॉटेड लाइन आ रही होती है। इससे हमें पता चलता है ए फोर में हमारा काम कितना आ रहा है, कहाँ तक लास्ट रो।
तो इस चीज़ को भी आपने लाजमी देखना है। इसको खुद से व्यू करने के लिए व्यू ऑप्शन में आ सकते हैं। मेन्यू में यहाँ पर ऑप्शन होता है page layout. Page layout click करेंगे तो ये सेपरेट सेपरेट पेजेस आ जाते हैं। इस तरह भी आप काम को समझ सकते हैं कि हमारे पास एक पेज पे काम आ रहा है, यानी अगर कॉलम्स आपके बाहर की तरफ आ रहे हैं तो पेज लेआउट में आप यहाँ से लैंडस्केप क्लिक करके अपना प्रिंट कर सकते हैं। लैंडस्केप हॉरिजॉन्टल पोजीशन में आ जाएगा अगर कॉलम आपके ज़्यादा है उस सूरत में। लेकिन पोर्ट्रेट है हमारा अभी फ़िलहाल हमारा इस पेज पर आ रहा है, तो हम दोबारा से व्यू में नॉर्मल क्लिक करेंगे, प्रिंट में चले जाएंगे और यहाँ पर देखें अब दो पेज आ रहे हैं, लेकिन फर्स्ट पेज पर हमारी हेडिंग्स है। दूसरे पेज की अगर हम बात करें तो हेडिंग्स नहीं है। तो हेडिंग्स कंटिन्यू हर पेज पे शो करने के लिए पेज लेआउट में प्रिंट टाइटल ऑप्शन और यहाँ पर रॉस टू रिपीट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो हेडिंग हर पेज पे चाहिए वहाँ सिलेक्ट, आपका हेडिंग टाइटल भी होगी कोई तो वो भी आप सिलेक्ट करेंगे और फिर प्रिंट प्रीव्यू यहीं से आप जाएंगे और इसके अंदर वन हो गया ये और ये टू हो गया। तो ये चीज़ का भी ख्याल रखना है प्रिंट करते वक्त। तो दो चीज़ें मैंने बता दी, बॉर्डर्स और फिर इसका हेडिंग हर पेज पे प्रिंट करने के लिए, और फिर तीसरी ये जो अगर कॉलम्स आपके पेजेस से बाहर होंगे तो लैंडस्केप, लैंडस्केप यहाँ भी मिल जाता है आपको, ठीक है जी। तो वो पोजीशन आपकी वर्टिकल हो जाती है, हॉरिजॉन्टल तो फिर ज़्यादा बाहर के पेजेस का काम वो इस पेज में ही आ जाएगा आपके। लेकिन ऑलरेडी अभी कॉलम कम है तो पोर्ट्रेट में इजीली हमारा प्रिंट हो हो रहा है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है हमें। एक चीज़ और मैं यहाँ इंपॉर्टेंट आपको बता दूँ, कोई लोगो या कोई आप picture number, date format, company का नाम हेडर फुटर में अप्लाई करना चाह रहे हैं, हेडर फुटर इन पेज का टॉप और बॉटम, तो नॉर्मल पेज पर वो प्रिंट में नहीं आएगा। इंसर्ट में जाएंगे आप, या तो यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं, बल्कि इसके अंदर हेडर एंड फुटर, या फिर जब आप पेज लेआउट के अंदर प्रिंट टाइटल या इस सेक्शन की सेटिंग ऑप्शन में आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको हेडर्स के ऑप्शंस मिलते हैं। तो फिर कस्टम हेडर करके आप यहाँ पर जो भी page number centre left right add करना है वो आप ऐड कर सकते हैं। कोई नाम लिखना चाह रहे हैं नाम लिख सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। मैंने हेडर में ऑन करके ओके करा, ओके कर यहीं से प्रीव्यू में देख लें तो प्रीव्यू में आने के बाद देखें यहाँ पे फर्स्ट लिखा हुआ आ गया। जितने पेजेस होंगे हेडर अप्लाई करने का फ़ायदा ये होता है हर पेज पे कंटिन्यूसली जो है वो नंबर आपका प्रिंट होकर आ रहा होता है। तो हर पेज पे डालने के लिए name, date, number Excel file में आप इस तरह अप्लाई करेंगे। और फिर जब आप बैक करके व्यू में नॉर्मल आ जाते हैं तो यहाँ पर आपकी ये चीज़ें शो नहीं हो रही होती हैं। तो ट्रिक और ट्रिक टिप्स आपको टिप्स एंड ट्रिक्स किस तरह लग रही है अपनी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सीखने को मिल रहा है तो आपके लाइक्स भी आने चाहिए और वीडियो को शेयर भी कर दिएगा, ठीक है जी। इसके अलावा ये भी मैंने आपको बता दिया, और इसके अलावा क्लियर करना है तो इसी सेटिंग से दोबारा आप जाएंगे इसी ऑप्शन में हेडर फुटर के अंदर कस्टम हेडर के अंदर, और यहाँ से इसको डिलीट कर सकते हैं। आपको कोई लोगो लगाना है लोगो भी आप पिक्चर फॉर्मेट से ऐड कर सकते हैं, कोई टैक्स लिखना है टैक्स भी ऐड कर सकते हैं, वो फिर हर पेज पर आपको कंटिन्यूसली मिलता रहेगा।
अब कुछ और चीज़ों को समझते हैं। जैसे अब यहाँ पर हमारे पास कोई कॉपी पेस्ट का काम आ गया, मैंने हेडिंग्स को यानी कुछ कॉलम्स को अपनी मर्ज़ी से कॉलम विथ सेट करके जहाँ पे जो कॉलम मुझे बढ़ाना है वो और जो कॉलम कम रखना है उस तरह मैंने अप्लाई करा हुआ है। यहाँ पे मैंने नंबर फॉर्मेटिंग अप्लाई करी हुई है, डॉलर साइन यूएस, और अगर अपना आपको पाकिस्तानी या इंडियन रुपीज़ ऐड करने हैं मोर फॉर्मेट, और यहाँ पे आप कस्टम सिंबल में जाएंगे, यहाँ पे आपको इंडियन रुपीज़ भी मिल जाता है और पाकिस्तानी भी। तो जो भी आपको यहाँ से अपनी ऐड करनी है करेंसी वो आप ऐड कर सकते हैं साइन। तो मैं यहाँ से आर एस पाकिस्तानी जो है वो ऐड कर रहा हूँ इस तरह से, ठीक है जी। सेल में ये फॉर्मेट हमने कॉपी करके यानी सेट किया हुआ है। अब इसी को एज इट इज़ अगर हम कंट्रोल राइट और कंट्रोल डाउन सिलेक्शन बनाकर कंट्रोल सी कॉपी करें और दूसरी लोकेशन पे पेस्ट करें इस जगह पे, तो control C copy control V paste. तो ये प्रॉब्लम अक्सर आती है कॉपी पेस्ट करते हुए जो यूज़र हैं उनको इस तरह से डाटा मिलता है। अब वो बार बार फिर क्या करेंगे, इसको देखेंगे, यहाँ से इसको बड़ा करेंगे, इसको सेट करेंगे, इसको सही करेंगे, इसको सही करेंगे। तो ये प्रॉब्लम ना हो कॉपी पेस्ट में। जैसे ही हम कॉपी पेस्ट करें, जितनी कॉलम विड्थ है जिस तरह की सेम एज इट इज़ उसी तरह से आना चाहिए डाटा। तो आपने कंट्रोल सी कॉपी किया, अब हमने इसी शीट पे मैंने पेस्ट करके समझाया, अलग शीट पे पेस्ट करेंगे तब भी आप ये यूज़ करेंगे आराम से। कॉपी पेस्ट करने के बाद कंट्रोल वी, उसके बाद कंट्रोल ऑल्टर वी प्रेस करें और यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा पेस्ट स्पेशल के अंदर कॉलम विथ। तो जितनी भी आपने जितने कॉलम कॉपी पेस्ट किए होंगे और जिसकी जो कॉलम विथ है एक्यूरेट एज इट इज़ बिल्कुल वैसी ही कॉलम विथ आपकी सामने आ जाएगी। इसमें बाद में कुछ भी मैनुअल काम आपको नहीं करना। तो ये कॉपी पेस्ट का तरीका होता है सिंपल एक्सेल में। जब हम वर्ड वगैरह में कॉपी पेस्ट करते हैं उसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन अक्सर जब इसमें हम कॉपी पेस्ट करते हैं तो ये प्रॉब्लम हमें फेस करना पड़ती है। तो ये भी मैंने आपके साथ क्लियर कर दिया ऑप्शन। कोई भी फॉर्मेटिंग या करेंसी का साइन वगैरह आपने ऐड किया, इसका मैंने समझा दिया। नॉर्मल करना है तो जनरल क्लिक करने से ये सेल आपके नॉर्मल वैल्यू में लिखे हुए आ जाएंगे। अब अगर हम बात करें डुप्लीकेट, बहुत ज़्यादा हमारे पास इसमें रिपीट हुई हुई है, तो हम चाह रहे हैं यूनिक डाटा सिर्फ आ जाए हमारे पास, तो डाटा मेन्यू में टेक्स्ट टू कॉलम और यहाँ पर सॉरी यहाँ पर हमारे पास है डुप्लीकेट रिमूव। तो जिस कॉलम से भी रिमूव डुप्लीकेट करनी है अनसेलेक्ट, उस कॉलम पे चेक लगाएंगे और सारा डेटा जो रिमूव डुप्लीकेट होगा उसको क्लियर कर सकते हैं। तो जितनी डुप्लीकेट जिस कॉलम को टारगेट करते हुए आपने सेलेक्ट किया होगा उसको रिमूव डुप्लीकेट ऑप्शन और यूनिक जो रिमेनिंग होगी वो आ जाएगी आपके पास। कंट्रोल जेड बैक कर रहा हूँ। फार्मूला लगाते वक्त अक्सर स्टूडेंट इसी तरह करते हैं, सम जो न्यू यूज़र होते हैं उनको फार्मूला नहीं पता तो इक्वल लगाएंगे, सम ब्रैकेट ओपन। बाज फार्मूला लगाते हुए इसमें भी मिस्टेक कर देते हैं, कभी ब्रैकेट ओपन नहीं करेंगे तो डायरेक्ट क्लिक करने लग जाते हैं सेल पे। तो इस चीज़ का ख्याल रखें, जिधर भी जिस सेल में फार्मूला लगा रहे हैं लगा रहे हैं इक्वल, और जो भी फार्मूला लगा रहे हैं वो टाइप करना है, उसका ब्रैकेट ओपन होगा, उसके बाद जो सेंटेंस लिखे हुए आ रहे होंगे।
उस सेंटेंस में आने के बाद आपको वहाँ से सेल क्लिक करना है जो आपको प्लस करना है या टोटल में जितना आपको सिलेक्ट करना है। तो सिलेक्ट के लिए अब आपने सम लिखा है यहाँ पे, तो ये प्लस के लिए यूज़ होता है एक्सेल में। अब जितनी वैल्यू प्लस करनी है तो वो क्लिक करने के बाद कोने से पकड़ के यूँ सिलेक्ट कर रहे होते हैं, तो आपको इस तरह की करने की ज़रूरत नहीं है। सिलेक्ट ऐसे भी हो जाएगा, लेकिन आपको सिंपल क्या करना है, सिर्फ एक वैल्यू सेल पे बीच सेंटर में क्लिक प्रेस क्लिक करके रखना है। अब ये डी टू जहाँ से स्टार्ट रेंज होगी वो देगा आपको। फिर उसके बाद आप जितना सिलेक्ट करेंगे जहाँ तक, वहाँ तक सिलेक्शन इंक्रीज होती रहेगी आपकी, रो कॉलम और रो नंबर ऐड होते रहेंगे। तो ये तरीका होता है। लेकिन इसमें फिर ये होता है कि सिलेक्शन आप अगर लेते हुए जाते रहेंगे तो बहुत टाइम कंज्यूम होता है, क्योंकि ये बड़े डेटा होते हैं तो इसमें टाइम लगता है। तो इसका तरीका ये होता है, आपने फर्स्ट सेल पर क्लिक करा, कंट्रोल शिफ्ट डाउन, तो इंटायर रेंज वो जहाँ तक ऐड होंगी वैल्यू वहाँ तक खुद ब खुद सिलेक्ट हो जाएंगी। इसको आप यहाँ से फिर देख लेंगे कहाँ से कितनी रेंज सिलेक्ट हो गई है। तो डी टू से स्टार्ट की थी और लास्ट एंट्री हमारी डी सेवेंटी सिक्स की है। तो यहाँ पर अगर आप ब्रैकेट क्लोज कर दें, इस तरह सम कर सकते हैं आप वैल्यू को और इंटर कर लेंगे। ठीक है जी। तो ये तरीका होता है किसी लार्ज शीट के ऊपर अगर हम फार्मूला लगा रहे हैं तो इस तरीके को आप फॉलो कर सकते हैं। और यही एग्जाम्पल एक चीज़ और क्लियर कर दूंगा, अगर टेबल में कन्वर्ट हुआ हुआ है डेटा तो आप अगर सम फार्मूला यूज़ करेंगे इसके अंदर सिलेक्ट करने से आपकी सेल एड्रेस रेंज तो आ जाएगी, लेकिन कंट्रोल शिफ्ट जब डाउन तक आप सिलेक्शन करेंगे तो वो रेंज उस नाम से डिफाइन हो रही होती है। उसमें फिर आपके पास सेल एड्रेस रेंज नहीं आएगी। टेबल में जब टेबल में कन्वर्ट होता है डेटा तो टेबल का नाम और उस कॉलम की हेडिंग्स के साथ वो इंटायर रेंज लिखी हुई आती है। तो ये डिफरेंस है नॉर्मल रेंज के अंदर और टेबल रेंज के अंदर। फार्मूला सेम आंसर ही करेगा। और टेबल रेंज को समझने के लिए इस तरह का स्टाइल फुल कलरफुल टेबल जो होता है उसके लिए जब आप क्लिक करेंगे टेबल डिज़ाइन, और इसमें चेंज करने के लिए टेबल के अंदर डेटा आप control shift right home menu में फॉर्मेट एज टेबल से जाके यूज़ कर सकते हैं कोई भी। और माई टेबल ये हेडर्स बनाने हैं, my table has been headers, इस तरह से आपका डेटा हेडर्स में चेंज हो जाता है। तो ये फिर मेन्यू आ जाता है टेबल, और इसके अंदर से आप मज़ीद चीज़ें भी अपनी सही कर सकते हैं जो आपको चाहिए। टेबल से अगर आप चाह रहे हैं क्लियर करना तो आप इसको सिलेक्ट करके टेबल के अंदर ही यहाँ पर आपको मिलेगा कन्वर्ट टू रेंज, यानी अब ये हमें सिर्फ फॉर्मेट चाहिए, टेबल के अंदर रेंज शो नहीं करें। अच्छा, टेबल का एक और फ़ायदा, यहाँ हेडिंग से स्क्रॉल करेंगे तो आपकी हेडर्स की जगह पे ऐड हो जाती है। कन्वर्ट टू रेंज, यस। तो अब इसके अंदर देखें हेडिंग्स भी आपकी हेडर की जगह ऐड नहीं हो रही। और ये अगर हम, हम फार्मूला यूज़ करेंगे तो यहाँ पे सिंपल रेंज ही दिखाएगा। सिर्फ हमने क्या किया, देखिए रेंज आ गई, एंटर। सिर्फ हमने क्या किया, स्टाइल कॉपी कर लिया टेबल का और बाकी टेबल हमने क्लियर कर लिया। तो इस तरह से भी इसको हम यूज़ कर सकते हैं। और इसी में मैंने भी बताया अगर नॉर्मल हमें डाटा चाहिए क्लियर के लिए, फिर क्या होता है क्लियर फॉर्मेट, तो ये नॉर्मल रेंज के अंदर डेटा आ जाएगा आपको। बाकी बॉर्डर वगैरह करके दोबारा से नॉर्मल करना है ये आप कर सकते हैं इस तरह से।
एक और ऑप्शन आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। अगर कोई भी फाइल ओपन करी आपने, कुछ टाइपिंग कर रहे हैं, उसके अंदर टाइपिंग का काम नहीं हो रहा, तो आपको ये समझ जाना है कि password लगा हुआ है। और इसको किस तरह से कंफर्म करेंगे, यहाँ पर ये ऑप्शन हाइड हो जाता है, जिसमें भी आपका password होगा तो यहाँ पर ये ऑप्शन हाइड हुए हुए होंगे। तो जब भी आप कोई एडिटिंग या डिलीट करना चाह रहे हैं किसी फाइल में किसी और की, तो वो आप फिर नहीं कर सकते हैं। तो आपको password पता होगा तो फॉर्मेट में जाके यहाँ पे अनप्रोटेक्ट का ऑप्शन दे रहा होगा, आपको password पता है, password एंटर करके ओके करें, ये ऑप्शन एक्टिवेट हो जाएंगे। उसके बाद आपको जहाँ डिलीट करना है, एडिट करना है, चेंजेस करनी है, वो काम आप आराम से कर सकते हैं। तो password इस तरह से हम समझने के लिए मैंने ये ऑप्शन शेयर किया आपके साथ। एक और प्रॉब्लम आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, यहाँ पे अक्सर परसेंटेज निकालते हैं तो बहुत ज़्यादा या कोई भी फार्मूला हम लगा के ट्रैक करते हैं तो डेसिमल्स की वैल्यू बहुत ज़्यादा ऐड हो जाती है। तो हमें परसेंटेज के लिए क्या करना होता है, जिसमें हमने टोटल सब्जेक्ट्स को किया है, ये वाला सेल इसमें सम किया हुआ है ऑल सब्जेक्ट्स को टोटल, तो इसको हम सिलेक्ट करके मल्टीप्लाई करते हैं हंड्रेड और डिवाइड कर देते हैं टोटल मार्क्स, इंटर। तो अब देखिए यहाँ पे जो है डेसिमल्स की वैल्यू बहुत ज़्यादा ऐड हो जाती है। फिर ड्रैग करेंगे तो सब में इसी तरह से अप्लाई हो रही है ये। तो हमें इसे क्या करना है, एक या दो सिर्फ नंबर चाहिए, इसके अलावा हमें स्किप करनी है सारी वैल्यू जितनी भी डेसिमल्स के बाद आ रही है। तो यहाँ पर इसका नंबर सेक्शन में ऑप्शन होता है डिक्रीज और इंक्रीज डेसिमल्स का। तो यहाँ पे डेसिमल्स और बढ़ा सकते हैं आप क्लिक करके, और लास्ट वाला क्लिक करेंगे तो डिक्रीज डेसिमल से जितनी वैल्यू आपको माइनस करनी होगी अपनी कॉलम की वो आप कम कर सकते हैं। तो ये आपके पास ऑप्शंस होता है डेसिमल्स की वैल्यू ऐड करने का और डिलीट करने का। तो यहाँ पे इसका ऑप्शन आपको मिलता है, ये परसेंटेज के लिए कहीं भी आप अप्लाई कर सकते हैं इसको। इसके साथ अगर हमें फर्स्ट सेकंड थर्ड लिखना है तो ये हमारे लिए बहुत टाइम कंज्यूमिंग है, इसको ड्रैग करेंगे तो देखें इस तरह से ये आ तो रहा है हमारे पास, लेकिन हमें इसको इस तरह लिखना है सुपरस्क्रिप्ट सबस्क्रिप्ट के साथ। तो हम इसको फिर इस तरह लिखेंगे, इसको सिलेक्ट करेंगे एस टी पोजीशन को, फॉन्ट ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ पर फॉर्मेट सेल में इसको कर देंगे सुपरस्क्रिप्ट और ओके। तो ओके करने के बाद फिर ये हमें इस तरह से मिल जाएगा, ठीक है जी, सब सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट स्टाइल में। तो ये वाला भी आप रख सकते हैं, लेकिन बेहतर यही होता है जब इस तरह से हम इसको चेंज करेंगे। तो ये हमारा सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट का स्टाइल होता है, ठीक है जी। अब इसी तरह एक सेल में अगर आपको दो दफ़ा लाइनें लिखनी है, ये भी सारे इंटरव्यू में भी आपसे पूछे जा सकते हैं और बिगनर्स अक्सर इस तरह की मिस्टेक्स में फंसे हुए होते हैं। तो ये मैंने वीडियो इसीलिए बनाई है ताकि सब चीज़ें आराम से देखें, वीडियो डिटेल से कंप्लीट सेव कर लें, शेयर कर लें, दिमाग में बिठा लें अपने सब। ये कहीं भी नहीं मिलेगी, इस तरह से कितनी चीज़ें देखेंगे ढूंढेंगे तब जाके ये ऑप्शन मिलेंगे। तो मैं पॉइंट टू पॉइंट बता रहा हूँ सारी चीज़ें, तो आपसे बस रिक्वेस्ट है ये शेयर ज़रूर करिएगा सोशल मीडिया में, ग्रुप्स के अंदर, और ख़ुद भी लाइक करें वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करके अपनी फीडबैक से आगाह किया करें।
ठीक है, ताकि और तक भी इसकी नोटिफिकेशन जाए। तो यहाँ तक माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस लिखने के बाद अब मुझे इसकी सेकंड लाइन करनी है, तो ऑल्टर इंटर सेकंड लाइन के लिए, और फिर यहाँ पे वर्जन आप बता सकते हैं इस तरह से। फिर कॉलम को अपने हिसाब से आप सेट करें तो ये रैप टेक्स्ट कहलाता है। उसके बाद अलाइनमेंट्स छः होती है यहाँ पे, top left, top middle, bottom, centre, left, right, इस तरह से आप व्यू कर सकते हैं। नॉर्मल करना है दोबारा अल्टर इंटर करके हमने डबल लाइन एक्सेल में लिख ली, तो हम इसको रैप करके क्लिक करके दोबारा वैसे ही कर सकते हैं, या फिर इस पर दोबारा क्लिक करके हम इसको चेंज कर सकते हैं। यानी लिख लिया हमने नॉर्मल, लिखने के बाद चेंज करना है तो फिर इस वाले ऑप्शन पर क्लिक, तो नॉर्मल और अप्लाई यहीं से किया जाता है इसको, ठीक है जी। ये हमारा रैप टेक्स्ट ऑप्शन कहलाता है। अब अक्सर देखें इस तरह से अगर हम डेट लिख लेते हैं तो इसको हम डेट नहीं होगी ये, ठीक है। लिखने में हम पहले इसी तरह अक्सर राइटिंग वगैरह कर रहे हैं तो पहले डेट, मंथ और ईयर लिखते हैं, लेकिन इसमें जो फॉर्मेट एक्सेप्ट होता है वो मैंने बताया था टाइम का होगा, तो यहाँ टाइम ही अगर कस्टम लिखा हुआ होगा। अब ये गलत है, इसके अंदर देखें ये जनरल फॉर्मेट है तो डेट फॉर्मेट काम नहीं करेगा। अगर मैं इसमें प्लस टेन करूँ तो कोई कैलकुलेशन नहीं है। तो पहले हमेशा जो होती है वो मंथ, फिर डेट और फिर ईयर टाइप होता है। इस तरह से ये डेट फॉर्मेट होता है हमारा। इसमें मैं प्लस करूँगा तो ये अप्लाई हो जाएगा, कैलकुलेशन भी अप्लाई हो रही है। तो इसका अब सोल्यूशन क्या है, अगर हमने लिख ली पूरे कॉलम में और इसको अभी हमें चेंज करना है डेट फॉर्मेट में, तो इसका भी हल मैं बताने जा रहा हूँ। ऑल सेलेक्ट, डेटा मेन्यू में जाएंगे, टेक्स्ट टू कॉलम, डेलिमिटेड पे नेक्स्ट कर दें यहाँ पर, फिर एक दफ़ा नेक्स्ट, और यहाँ पर आप सिलेक्ट करेंगे डी एम वाई फॉर्मेट और फिनिश। तो ये सारी चीज़ें आपकी डेट फॉर्मेट में चेंज हो जाएगी। अच्छी लगी ट्रिक तो कोई बात नहीं, लाइक का ऑप्शन मौजूद है, भरपूर लाइक्स करें वीडियो को। ये देखें इस तरह से फिर आपकी कैलकुलेशन अप्लाई हो जाती है। तो इस तरह की भी मिस्टेक अक्सर टाइपिंग करते हुए या data entry करते हुए एडिट करना है अगर चेंज करनी है तो ये इस तरह टेक्निक से आप कर सकते हैं। नेक्स्ट जिसकी ऑप्शन की बात करेंगे हम, इसको वर्टिकल पोजीशन से हॉरिजॉन्टल में चेंज करने के लिए होता है। अगर आपके पास कॉलम से कहा जाए डेटा हॉरिजॉन्टल में इसको लाएं तो इसके लिए कॉपी करेंगे और जिस जगह इसको रॉ में शिफ्ट करना है वहाँ क्लिक, पेस्ट स्पेशल के लिए राइट क्लिक करें, पेस्ट स्पेशल, इसमें ट्रांसपोज क्लिक करेंगे तो वर्टिकल से आप हॉरिजॉन्टल में चेंज कर सकते हैं। इसी तरह किसी भी सेल के अंदर अगर हम ज़ीरो के साथ कोई वैल्यू लिखकर स्टार्ट करें और इंटर, तो वो फर्स्ट ज़ीरो जो है गायब हो जाएगा, ठीक है जी। इस तरह से कोई भी वैल्यू आप फर्स्ट लिखेंगे और यहाँ पर ज़ीरो जो होगी वैल्यू वो शो नहीं होती, इंटर के बाद ज़ीरो आपकी वैल्यू हाइड हो जाती है ऑटोमेटिकली। तो ये किस तरह से हम अगर कोई ज़ीरो के साथ वैल्यू को ऐड करना चाह रहे हैं तो उसके लिए फिर हम क्या करेंगे, इसके लिए आपको एक छोटा सा काम ये करना है, सेल पे क्लिक करेंगे जहाँ से आपको स्टार्टिंग करनी है वैल्यू। तो ज़ीरो ऐड करने के लिए अब हम ये कर सकते हैं, जैसे अब हमें पता है कि अगर हम मोबाइल एंट्री कर रहे हैं तो हमारे पास फोर डिजिट कोड हो जाएंगे और फिर सेवन डिजिट के जो है वो नंबर होंगे। तो टोटल कितने हो गए, फोर और सेवन, इलेवन। तो यहाँ पर फिर हमें ये करना होगा, कि आप सेल क्लिक करेंगे इसके ऑल नंबर सेक्शन कस्टम और यहाँ 11 टाइम ज़ीरो प्रेस कर दें। ठीक है जी, यहाँ पे three three six three nine ten और ये हो गया इलेवन ओके तो मोबाइल नंबर में फिर जो भी आप नंबर ऐड करते रहेंगे, उसके ऑटोमेटिक ज़ीरो ऐड हो जाएगा सेल में। एक तो ये तरीका है। ठीक है जी, इस तरह से फिर आप ज़ीरो प्रिंट कर सकते हैं। दूसरा तरीका ये है, अगर आप इसको नंबर सेक्शन से नहीं यूज़ करना चाह रहे फॉर्मेट, आप इस तरह लिख लें तो इसमें ज़ीरो की वैल्यू शो नहीं होगी। आपकी जो भी एंट्रियाँ हैं वो आप कर लें एक दफ़ा। ठीक है जी। और जब ये कंप्लीट हो जाए ज़ीरो वाली प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, इसके लिए हम सात कॉलम के अंदर ज़ीरो और इसके साथ एंड फंक्शन यूज़ करेंगे और फिर सेल क्लिक करेंगे और इंटर। ठीक है जी, यहाँ पर अगर इस तरह इंटर से आपका कोई भी आंसर नहीं शो हो रहा हो तो यहाँ पे जनरल फॉर्मेट सेलेक्ट करेंगे, डबल क्लिक और एडिट। तो इस तरह से जो भी वैल्यू होगी आपकी इसमें ज़ीरो ऐड नहीं होगा। आप इस तरह से कॉन्केटिनेट के साथ ज़ीरो ऐड कर सकते हैं। प्रॉब्लम ये होगी जब इस तरह चेंज करेंगे तो ये डिलीट करने से ये वैल्यू भी डिलीट होगी। तो इसका जो फार्मूला है ये क्लियर करना है हमें, कॉपी करें और पेस्ट वैल्यू और फिर यहाँ से इसको डिलीट कर दें। और यहाँ से अगर इसका एरर रिटर्न हो रहा हो तो कन्वर्ट टू नंबर से ये आपकी ज़ीरो वैल्यू ऐड हाइड हो जाएगी फिर। तो इसके लिए फिर यही कर सकते हैं इग्नोर एरर। तो इस तरह से आप चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट, कोई भी अगर आपके पास टेक्स्ट लिखा हुआ है और उसे चेंज करना है हमें इस तरह के स्मॉल के अंदर है तो टोटल कैपिटल कैपिटल में तो स्मॉल और फर्स्ट कैपिटल बाकी स्मॉल। ये काम अगर हम टाइप करने के बाद चेंज करना चाह रहे हैं तो फिर हमारे पास अपर फार्मूला है, इसके लिए लोअर फार्मूला है और इसके साथ प्रॉपर। तो इस तरह चेंज करने के लिए फिर फार्मूले यूज़ किए जाएंगे। वर्ड में इसके ऑप्शंस होते हैं, एक्सेल में इसका फार्मूला यूज़ किया जाएगा। अपर के लिए equal upper, cell first click enter, जब सेल क्लिक करेंगे तो ए टू इसका सेल एड्रेस रेंज आएगी। फर्स्ट देखें अब यहाँ पर टोटल कैपिटल में आ गया, ड्रैग करेंगे। सेम इसी तरह अगर double click auto fit column के लिए, और इसी तरह अगर हम लोअर फंक्शन लगाएंगे तो जो ऑल कैपिटल है सारे स्मॉल लेटर में चेंज हो जाएंगे, एडिट। और अगर हमें फर्स्ट कैपिटल बाकी सारे स्मॉल में चेंज करना है तो फिर हम लगाते हैं प्रॉपर ब्रैकेट क्लोज एंटर, तो फर्स्ट कैपिटल बाकी स्मॉल। अब जो ओरिजिनल आपको चाहिए वो आप ऐड करें और बाकी सब रिमूव कर दें। तो इसका फार्मूला ऐड जिनको रखना है उनको कॉपी पेस्ट वैल्यू कर दें, बाकी चीज़ें जो नहीं चाहिए वो डिलीट।
इसी तरह किसी भी सेल में कोई टेक्स्ट टाइप कर रहे हैं अगर हम, और इंटर करने के बाद हम बाहर आ गए, अब दोबारा उस सेल में कुछ और मज़ीद आगे हमें टेक्स्ट एडिट करना था या चेंजेस करनी है, तो दोबारा उस सेल पे जाके डायरेक्ट कुछ लिखेंगे नहीं, वरना पहले वाली चीज़ डिलीट हो जाएगी, जो भी टेक्स्ट पहले से या वैल्यू लिखी थी वो क्लियर हो जाएगी। तो अगर कंट्रोल जेड कर रहा हूँ, उसी में दोबारा आपको इंटर के बाद एडिट करना है कुछ, तो एफ टू का बटन प्रेस करेंगे या फिर माउस से आप डबल क्लिक करेंगे आगे एडिट करने के लिए। तो जो भी फिर उससे आगे आपको टेक्स्ट उसके अंदर टाइप करना है वो आप अपना लिख सकते हैं। तो कभी भी डायरेक्ट जो होगा वो आप उसके अंदर टाइप नहीं करेंगे इंटर करने के बाद दोबारा अगर आप बाहर आ जाते हैं तो। तो जब भी उसको यूज़ करना होगा तो फिर आप एफ टू का यूज़ करेंगे या फिर डबल क्लिक। और ये जो लिखा हुआ आ रहा है ये भी ज़रूर लाजमी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। जितने ऑप्शन बिगनर्स के लिए, स्टार्टिंग के लिए, या जिनको तो आता भी होगा, इसमें कई चीज़ें सही नई सीखने को मिली होंगी, अपनी राय से ज़रूर आगाह किएगा, कमेंट में बताइए क्या चीज़ें नहीं सीखने को मिली या जो आपके माइंड में थी रह गई, उसके लिए भी ज़रूर इसकी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं, अपनी राय से शेयर करें। आने वाली वीडियो टॉपिक के हवाले से फिर इसके और ऑप्शन मज़ीद आप जो शेयर करेंगे वो अपलोड होंगे, और इसके डिस्क्रिप्शन में और लोगों की हेल्प हो तो उसके बारे में भी अगर आपको और चीज़ें पता है तो कमेंट के अंदर लाजमी शेयर करें। लास्ट ऑप्शन यहाँ पर हम अगर इंक्रीज़ कर रहे हैं रो डाटा के ऊपर काम कर रहे हैं तो बार बार हमारा अप डाउन का सीरीज करना पड़ेंगे हेडिंग्स मूव करने के लिए। तो इसी तरह कॉलम्स की तरह मूव होंगे तो कॉलम्स भी हमारे मूव हो जाते हैं। अगर कोई बड़ा डेटा है तो हम चाह रहे हैं हेडिंग्स मूव नहीं हो, इसके लिए व्यू में जाकर यहाँ पर फ्रीज का ऑप्शन होगा, फ्रीज क्लिक, तो जहाँ पे क्लिक रखा होगा उसके बाद से स्क्रॉल होंगी रो, बाकी डेटा हेडिंग्स वगैरह टॉप की आपके सामने रहती हैं। देखें इस तरह अब स्क्रॉल होती रहेंगी। बाकी अगर आपको क्लियर करना है तो अनफ्रीज। इसी तरह कॉलम मैं चाह रहा हूँ फर्स्ट ईयर के बाद से कॉलम स्क्रॉल हो, तो ईयर के बाद क्लिक करके दोबारा फ्रीज क्लिक, फिर राइट मूव करेंगे तो ईयर का कॉलम आपका स्क्रीन के सामने ही रहेगा। क्लियर करना है तो अनफ्रीज। तो उम्मीद करता हूँ मज़ा आ गया होगा वीडियो देख के। आप स्ट्रॉन्ग रिस्पॉन्स भी इसी तरह से आना चाहिए, शेयर ज़रूर कर दिएगा इस वीडियो को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह ज़्यादा से ज़्यादा कम बात और ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव पॉइंट टू पॉइंट बात, और फिर जितने ऑप्शन सीखने को मिलेंगे उम्मीद करता हूँ आपका रिस्पॉन्स भी उतना अच्छा मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।